तो यार आपने PUBG में देखा होगा बंदे कार 98 से सनाइपिंग करते हैं कुछ लोग M24 चलाते हैं कुछ AWM और आज मैं आपको बोल रहा हूँ यार वो सब के सब गलत चीज़ों से सनाइपिंग करते हैं सब के सब गलत हैं तो भाई लोग कैसे हूँ तो यार वेलकम दी बैक बैक दी वेलकम और स्वागत आपका एक बिरान न्यू पबजी तो मोबाइल गेम प्रेवीडियो में अब देखो ये जो बंदा उतरते ही ये गुलाटिया पेलता है ना इसे सही करने के लिए भाई मैंने कमेंट में पड़ा था एक बंदे न बोला भाई उतरते ही मुक्का पेलना और मैंने कूसिस की तो हाँ अगर आप नहीं चाहते ये उतरते ही बेफालतों में गोल-गोल गुमे तो मुक्की पेलना और बंदा गोल नहीं गुमेगा, बहुत ही बढ़िया अब उतरते ही तुमारे भाई को मिलती है सकॉर्पियन, ठीक है अब ये नहीं कि जाके एक धंकी गन लेलू नहीं भाई, सकॉर्पियन से पेटिया बनाना चालू कर देता हूँ मैं खैर एक बंदा उपर ही होता है, उसकी सीधा पेटी बना दी, अब एकाथ सस्ती गने लूट लेता हूँ, फिर जाके गुसके रस करेंगे और यहां आगे मुझे बंदे भगते वे दिख रहे हैं, और यार जी सीधा आप से ये लोग भग रहे थे न, मेरे ख्याल से सबके सब निहत्ये और नंग्ये हैं तो यहां पे तुम्हारे भाई के पार सिर्फ और सिर्फ ये सस्ती UMP45 है, जिससे यार काम चलाओ गोलिया चली जाती हैं, बंदे ठिली जाते हैं मतलब आप मजबूरी है यार इससे ही पिलना पड़ेगा, तो मैं आगे जा रहा हूँ तो बाकी निहत्ये ढूड़ने और ये दिखता है मुझे यार कभी कभी मैं ये बात नहीं समझ पाता कि लोग कैसे, कैसे किसी बंदे को नोग करके उसकी बगेर पेटी बनाए छोड़के चल देते हैं मतलब यार मैं तो क्या करता हूँ भाई नोग किया चाहे मेरी पेटी बने मैं पेटी बनाने जरूर जाओंगा उस बंदी की खेर हमारे भाई वहाँ पीछे नोग थे बिचारे तो भाई को लोगी भेज दिया पेटी बना दी सीधा पांच पेटियां ठीक है इस चोटे से सनाइपर टावर के अंदर पांच पेटियां पड़ी है यार कास मैं यहाँ पे उत्रा होता भाई मज़ट है पिया जाता बिल्कुल खेर एक बंदी की मैंने ही पेटी बनाई बाकी चार पेटी यहाँ पर पड़ी वी थी पहले सोचो यार क्या ही गलच सीन हुए थे जहां तक मुझे लगता है यह सारे के सारे नियत ठीले थे हाना मतलब पांच पेटी पड़ी यह एक यह जगा मैं यार पका गलच सीन हुए होंगे खेर मैं गंगुन लेता हूँ पीछे जाता हूँ और पीछे मुझे एक बोट भी मिल जाता है तो सही है यार बढ़िया किलो चुकी है और हाँ मैंने कंट्रोल अपने चेंज टैप कर दिये मतलब देखो यार चार उंगलिया कम पड़ रही थी तो मैंने बोला क्यों ना एक और गुसा दूँ सक्रीन में उंगली हाना तो एक और गुसा दी भाई आप पाच फिंगर कलो खेलेंगे कता ही देखते कैसा जाता है सीन अब यहां आगे पे चली है डीपी धेड़ पैड ठीक है और जहां तक मुझे पता है ये लोग बोटो पे अत्याचार कर रहे हैं और यार जहां पे बोटो उपे अत्याचार हो रहा हूँ वहां पे तुम्हारा भाई न जाये ऐसा होगा नहीं कभी तो यहां पे मैं जाता हूँ उपर से बिलकुल चोड में आगे बढ़ता हूँ और जहां तक मुझे पता है यही वो बन्दा था जो बेचारे बोट पे अत्याचार कर रहा था और मतलब नौक करके छोड़ दिया बोट बेचारा रेंगता जा रहा है तो मैंने बोला यार नहीं पहले मैंने बोट की पेटी बनाई इसलिए नहीं क्योंकि मैं किलका लालची और भूका हूँ इसलिए ताकि यार बोट को सांती मिले वो जाय लोबी अपने दूसरे गिम में और इसके बाद भाई की पेटी बना नी थी क्योंकि यार बॉट पर अत्ता चार हमारे सामने नहीं चलेगा ठीक है ये बस पकवास कर रहा हूँ बॉट की मैं भी बेरहमी से ही पेलता हूँ बॉट को लेकिन कोई बात नी हमने भाई की भी पेटी बना दी ये बंदा हुआ था नौक तो यार इसके टीमेट आगे होंगे कहीं न कहीं और जहां तक मुझे पता है न इसका टीमेट भी कहीं न कहीं बोट पे अत्या चार करके आ रहा होता है देखो कहां पे होता है वो अब ये हमारे भाई उचलते कूते या तो भगनी की कोसिस कर रहे थे या उससा आइडिया बोट को ठिला के भाईया खुश टैप हो रहे थे जो भी हो यहां पे एक और बोट मिल जाता है मतलब यार इसी मैच में सारे बोट मिलने थे यहां पे मैं भाईया 62 दे रहा हूँ कि बोटो पे अत्या चार मत करो यार उसके बाद मेरे ही सामने बोट आ रहे लेकिन देखो अपन सीधा पेटी बनाता है ताकि दिक्कत नहों बोटो को वो अगले मैच में धेर पैड़ जा सकें ख्यार इसके बाद अपन लोग आगे निकलते हैं और तयार हो जाओ क्योंकि यहां पे न आपको एक नई तरीके की स्नैपिंग देखने को मिलेगी देखो यार अब यहां पे मैं अपनी बाइट में बैटके आगे जाने वाला होतों की पीछे से गोली पड़ती है वो भी खतरनाक वाली तो यार आपने PUBG में देखा होगा बंदे कार 98 से स्नैपिंग करते हैं कुछ लोग M24 चलाते हैं कुछ AWM और आज मैं आपको बोल रहा हूँ यार वो सबके सब गलत चीज उसे स्नैपिंग करते हैं सबके सब गलत हैं क्यूंकि यार असली सनैपर ये बंदा था जिसने यहां ब्रिच से S-Bara के पटका ही मतलब वहां मैं बाइक में बैट रहा हूँ कि आगे चलेंगे पीछे से कोई S-Bara के पटका रहा है अब वो बंदा कौन से गत्ते फूक के कौन से नसे में PUBG खेल ला है यार मेरे को नहीं पता लेकिन वो बंदा भग चुका होता है पहले मुझे लगा था यार बोट होगा कोई पीछे मुरत हो यार बंदा उचलकूत कर रहा है और उनका एक बंदा पानी में तैर के नजानी क्या कर रहा था इस पार आ रहा था या उस पार जा रहा था उसके तो सीधा ही बेटी बनती है लेकिन वो S-Bara के वाला बंदा भग लेता है यार मतलब मेरी पूरी ये पबजी में जितना भी टाइम मैंने बिताया सब जूट निकला क्योंकि सनाइपिंग यार S-Bara के से की जाती है खैर इस से पहले मैं आगे जाओं और और भी ज़्यादा गलच सीन हो जो की होंगे बिल्कुल हम धेड़ पैड़ बात कर लेते हैं हमारे सपॉंसर की तो यार इस एप या फिर वेबसाइट का नाम है 1XBet तो देखो यार अगर आपको बैटिंग मूटिंग का कता ही जादा सौक है तो आप इस एप या फिर वेबसाइट को यूज कर सकते हो इससे आप आराम से क्रिकेट फुटबॉल बास्केट बॉल वाली बॉल और भी कई सारी स्पोर्ट्स पे बैट लगा सकते हो साथी साथ इसमें आप कई सारे मिनी गेम्स खेल सकते हो और आपको मेरा प्रोमो कोड यूज करने पे 7000 रुपे तक का बोनस भी मिलेगा और पैसे विड्रॉ करना भी बिल्कुल आसान है हलवा है क्योंकि इसमें सारे उप्सन अवेलेबल है पे टीम, पे पाल, गूगल पे सब कुछ है इसमें तो हाँ यार अगर आपको इस सब का शौक है तो इस हैप को ट्राइ करना मत भूलना इसकी लिंक कमेंट सेक्शन में होगी बिल्कुल टोप में अब यार पबजी में ना फ्लेर ड्रॉप फ्री के खानी की तरह होता है क्योंकि बंदे दबा दबा के आते हैं अब यहाँ पे मैं आता हूँ पूरी चौड में ठीक है दर्वाजा फोड दिया दर्वाजे के बाहर हावा थी वहाँ पे भी गोलिया पेल दी सब जगा हर जगा प्री फायर दे दिया बिना मतलब के क्योंकि यार बंदा भग चुका होता है हरना और यार इसे प्री फायर भी नहीं कहेंगे इसे कहेंगे गोलियों की साफ और सीधा बरबादी साफ और सीधा मतलब फालतों में चला रहा हूँ बिलकुल जोस में आया था बंदा भग चुका है तो आप शान्ती से बैठाओ यहाँ पे अब इनके दो बंदे तो पेल दिये लेकिन एक बंदा घर के अंदर आ चुका है और ये भाई उचल कूत करते है ठीक है नीचे से भग्याते लेकिन उसके बाद भी प्रिफायर हाँ यहाँ पर प्रिफायर बोल सकते है मतलब एकाद गूली लगी थी प्रिफायर की चपेट में आके जब तक ये खूद गे मेरे सामने आते हैं भाई की सीधा पेटी बनती है और उतने में ही एक और सकॉड गाड़ी लेके रस कर देती है याँ पे अब हमारे ये भाई पीक पाक करके ओपन में आके डीपी तो पेलते हैं लेकिन भाई ने किस पे गोलिया पेली यार मेरे समझ नहीं आ रहा मतलब मेरे को तो शायद एक भी नहीं लगी खेर वो बंदा नौक हो गया है अब बाकी बंदे घर के अंदर गुसके पेले की कुशिश करेंगे और एक बंदा ट्रिपल में भी बैठा है अब यहाँ पे हमारे भाई के बिल्कुल मूँ पे नेड गिरा होता है मतलब होता है ना यार कभी-कभी आपको पताए कि आप भाग लो कुछ कर दो हिल जाओ वहां से लेकिन नेड फटेगा साथ में आपको भी ले जाएगा तो यहाँ पे भी सेम टू सेम वही सीनों रखे तो देखो उनका एक बंदा नौक है हमारा एक बंदा नौक है लेकिन वो लोग रस कर रहे होते हैं और अपन लोग रिवाइफ कर रहे होते हैं और यहाँ पे मुझे इनके रस से ज़्यादा डर लग रहा है इनके नेट से मतलब एक बंदे को तो लेटा दिया नेट करके यार कहीं मेरी बारी ना हूं अगली अब इन लोगों पे जितनी भी चीज़े होती है न भाई ये सब की सब हमारे घर पे भेग देते हैं मतलब नेट कर रखिये, मोली कर रखिये, समोक कर रखा भाई हलवा भी फेग दो यहाँ पे और हमारे ये भाई छत में चड़के गोली चलाते चलाते नीचे गिर जाते हैं और यार अभी पेटी बनते बनते बची है तो मैं कवर कुवर दे रहा होता हूँ और एक और चीज यहाँ पे गलत हो रही है वो है बोट पी आत्याचार मतलब एक बेचारा मासूम बोट पीछे से बेरिल पटका रहा होता है और उसे नोक कर दिया जाता है यार और यार ये चीज मेरे से देखी नहीं जाती मतलब बेचारे मासूम बोट को नोक करके साइड में गिरा दिया तो मैं बोलता हूँ यार पहले मैं बॉट को लो भी पहुचाऊंगा ठीक है सिर्फ मुझे किल की लालस थी और उसके बाद उसे पेलता हूँ जो बॉट की पेटी बनाने आ रहा था भाई को नौक कर दिया है अब बाक्यों की बारी अब देखो इस सकोड के दो तीन बन्दे पेल दिये गए है ठीक है बोट को भी पेल दिया उसकी किल भी ले ली अब एक आखरी बन्दा बाकी है जो की भग चुका है मतलब यही बन्दा सायद पहले भी भगाता घर के अंदर दुबारा भाई भग चुके हैं लेकिन इस बार फरक इतना है कि भाई हम में से कोई भी नौक नहीं है तो हाँ टाइम आ गया है रस करके पेलने का खैर यहाँ पर मैं इसे चुपके इसलिए बैठा था छत में क्योंकि यार फुटिश टैप आ रहे थे बाद में पता चलता है यार वो तो नौक बंदा था तो मैं बोलता हू भाई रस करो इस पे एक ही बंदा बाकी है जो कि अब छत पे चला गया होगा भाई ठीपी पी ठीपी खेल ले ओंगे तो हाँ अब गुश के पेलने की बारी आ चुकी है बस यार ये बंदा नेट न करते है मतलब डर लगता है रस्त करते है टाइम और इसी के साथ ये वाली सोकॉड भी पूरी ठील जाती है मतलब यार काफी बंदे आयते है ना फ्लेर चली है कहीं पे भी चलियो बंदे पहुँच जाते है इसलिए अगर आपको किल की लालच है किल की भूक है आप चाते हो आपका केड़ी भी आसमान चुए तो हाँ जहा कभी पेटी भी बन जाती है क्यों कि यार कभी बहुत ही जादा बंदे आ जाते हैं क्यार यहां से अपन लोग गाड़ी निकाल के भागी रहोते की एक और गाड़ी आती है पीछे और यह एक अकेला बंदा मेरे खयाल से फ्लेर पे या रहा था हना मतलब यहां पे कोई क्यों आएगा भाई यह तो जगा जोन में भी नहीं है भाई गाड़ी गुमा के कते सोलो स्कॉर्ड करने फ्लेर डिरॉप पे आ रहे थे रस्ते में पकालिया इनकी पेटी बना दी ले पीछे तो हां यार भग लेता हूं मैं यहांसे क्योंकि मैं नहीं चाहता इतने किल करने के बाद कोई साब डैस ले मुझे क्यार इसके बाद मैं देखता हूं कि भाई मेरे 20 से जादा किलो चुके हैं और यार बंदे भी बहुत अलाईवे अभी मतलब बहुत तो नहीं पड़े बंदे और मैं रस करता हूं उन पर अब देखो डीटता की भी एक लिमिट होनी चाहिए अना जोन के बाहर लड़ाए की पेल दिया बंदों को अब मुझे तमीज से तहजीब से जोन में जाना चाहिए लेकिन वो करने के बजाए मैं क्या करता हूं उपर में लूट रहा हूं कोई समोक नहीं है गाड़ी भटी अजीब सी जगा पे बनाए तो हां अजीब से गलत सीन होंगे यहां पे और उतने में ही एक आगे बाइक भगते वे दिखती है मुझे अब यहां पे इन बंदू की किल लेने के लिए तुम्हारा भाई अपना अंगूठा गिस देता है ठीक है मतलब यार चलती गाड़ी में ऐसी सस्ता स्प्रे यार दिक्कत हुती है बंदे पिलने में तो रिकॉयल जैसे तैसे कंट्रोल करके थोड़ी गोलिया मारता हूं और उसके बाद हमारे भाई गाड़ी दे पठकते हैं और मुझे बस एक ही किल मिलती है मतलब यार फुटबात समझ रखा है वाई या बाई पे गाड़ी चला रखी है दो बंदे कुचल दिये खैर कोई बात नियार मतलब कम से कम मुझे ग्रोजा तो मिली अब ग्रोजा मिल है तो यार बंदे लूटने आये होते हैं मतलब यार हर किसी को चाहिए महेंगी गने हर किसी को गलती से हैट सौट देना है एक बंदे को रस्ते में लपेट लिया अब इसके टीमेट की बारी अब यहां पर मुझे बोला जाता है कि भाईया एडव्यम चटकाओ यहां पर सस्ते सप्रेट तमीज से नहीं लग रहे है और इन्हें एडव्यम चलाने को बूलना है खेर मैं एडव्यम चलाता हूँ हना सोट भी लगता है लेकिन सर पे नहीं लगता तो कोई नियार सप्रे से काम चला लेंगे एक बंदा और बाकी है उस पत्थर के पीछे और इस बंदे ने इतने तेजी से रिवाइफ पेला कि यार मैं समझ भी नी पाया मतलब मुझे ऐसा लगा यार अभी तो नो किया है आराम से जाएगे बिलकुल मजे में लेकिन जब तक मैं पहुंशता हूँ यार बंदा सीधा नी ठिलता बाद में पता चलता है कि भाई को रिवाइफ भी मिल चुका था क्यार उसके बाद मैं यहां पे आता हूँ क्योंकि यार जो छोटा हो रहा है और आगे पे पहाड पे बंदे बैठे पड़े होते हैं और ऐसा भी नी की एक बंदा होगा नहीं यार तीन चार बंदे चौड में ऊपर होते हैं पहाड़ी के अब यहां पे मैं आगे एक बंदे को बड़ी मुश्किल से गलती से हैट्सोट चिपकाता हूँ और वहाँ पीछे दंगे चल लें ठीक है मतलब किसी ने दरवाजा खोल दिया गाड़ी की ऐसी तैसी हो गई नजाने क्या सीनों रखें तो यार मैं बोलता हूँ कोईन यार दूसरी गाड़ी ले आओ अपने गाड़ी पीछे चोड़ी थी और उत्रे मैं यहां पे स्नाइपिंग करने की कुशिस करता हूँ जो की नहीं होगी तमीस से खैर उसके बाद वहाँ पे थोड़ा और टाइम फोटने के बाद हम लोग निकल लेते हैं जोन की तरफ मतलब ठ और यहां आते ही हमारा स्वागत किया जाता है एमपोर की गोलियों से हरा मतलब बंदा उपर बैठा है चलाय जा रहा है चलाय जा रहा है मैंने बोला यार किधर है यह एक गलती से 800 पिला और बाई नौक हो चुके हैं लेकिन देखो वो जो बंदे जिने मैंने पहले आना वो भी इतनी तेजी से आर मुझे नहीं लगता हूँ पाएगा तो हाँ मुझे पता होता है अच्छे सी कि यहां पर बहुत ही जल्द थर्ड पार्टी होने वाली है उपर लड़ाईया बिढने वाली है तो मैं भी तयार बैठा हूं कि भाईया ये लोग लड़े और मै विला टैप कर दो बिल्कुल नीला कर दो अब उपर पे चल लिए जो कि मुझे लगी रहा था तो मैं भी आ जाता हूं अब यहां पर पहले मैंने सोचा था कि यार वो बंदा कदू भी नहीं देख पा रहा होगा मुझे अरा मैं बैठा था बिल्कुल चौड में उसके बाद भाई दो-चार गोलिया पेलते यार मैं बोलता हूं सीधा नीज़े चलो नहीं तो यह बंदा पेटी बना देगा और यार M249 में तो यार एक ही चीज होती है गोली चलती है तब तक पेटी ना बने जब तक हम भी यही करते तो हां वो भी यही करता खेर तयार हो जाओ यार क्यूंकि गलत सी नूने वाले और यहां पर बंदा मेरे पर नेट करने की कोशिस कर रहा हूं मैं निकालता हूं AWM सर दिखरा होता है भाई का सीधा सर पर लगता हूं और हां हेड़ सौट लग जाता है गलती से और में बात यह होती है कि बंदा नेड लेके खड़ा होता है नेड फटता है तो उसकी पेटी बनती है साती सात वो अपने दोस्त को भी ले डूपता है ठी लेकिन हाँ यार जब बंदा अपने ही बंदे के नेट से नौक वाओ तो दिल उनका भी टूटा होता है चोट वहां पे लगी होती है तो हम लोग धैड पैड जाते हैं और गुरोजा से सीधा पेटी बनाते हैं मतलब यार यहाँ पे एक दो किले और कम हो गई नहीं तो 32 कि अंगुठा मारो बस नीला टैप कर दो और अगर आप यहाँ पे नए हो तो करो सब्सक्राइब और भी ऐसे गलत सीन गलत नसे एस 12 के कि सनाइपिंग और सस्ती कमेंटरी के लिए और जाते जाते भाई लोग वानेक्स बैट चेक आउट करना मत भूलना उसकी लिंक कमेंट स जीतने का दिक्कत कारियार पमजी तो खेलना है उसके लिंक डिस्क्रिप्शन में होगी जरूर फॉलो करो तो कल मिलते है भाई लोग आज के लिए इतना ही बहुत बहुत शुक्राइब वीडियो देखने के लिए बाई बाई झालyang आउ सक्टाओ दो एक भाई इतना ही थकात बहुत दुक्क्राइब